आज मैं फिर आई हो आपके साथ एक नई रामेडी में आज आपके लिए लेकिया आई आए चले स्टाट करते हैं इसके लिए हमें सबस्दे पहले चाहेगा एक अज़र फाऊल इस बाऊल में हम एड़ करेंगे वन टीवली स्पून कोफी करेंगे काफीद करेंगे इसके और इसके बाद हम कमुआ पानी यूस करेंगे खीरे का पानी कॉफी में हमारे पास एंटियोक्सिटड़ होते हैं जो इसके लिए बहुत ही बहुत ही पहतरीन होते है और कॉपमर आपके आईसपोग ब्लीचि एफट देगा इसलिए तक तो में बगा पानी उस करेंगे हम उसमें वाइटमें वाइटमिन सी भी होता है और हम 2-3 टेबल स्पूल रोस वाटर यूज़ करेंगे मैं आप साइड जानिका है आप किसी का भी यूज़ कर सकते हैं 2-3 टेबल स्पूल और यही हम अलोया चैल यूज़ करेंगे 2-3 टेबल स्पूल अलोया चैल यहीं आप किसी को मोइस्ट करेंगा और जो रोस होता है वह आपकी फाइनाइट्स वेंगल से लिमोफ करने में फैल्प करेंगा तो यह बहुत ही बेतरीन रेमिडी है डार्क सरकल्स के हिए इसे आप ज़रूर ट्राइब कीज़ेगा और एगुलरी ट्राइब कीज़ेगा क्योंकि कोई भी चीज आपको फॉरण से इफैक नहीं देती है इसके लिए थोगासा आपको मेहनत करनी करती है यह आपका बन गया अपका बन गया ठीक है यह कोफी और यह सब मिक्स हो गया अपको अच्छे लिए और फिर से आइस क्यूब कंटेनर में राले और इसको क्यूब में कनवर्ट कर लीजिए और फिर डेली हम इस आइस क्यूब को अपने आइस पर रब कीज़ेगा अपने आइस के फुल आइस लोग पर नीचे सब्सक्राइब करने के लिए इसे आप यूज कीज़ेगा और अच्छा अगर किसी को आइस क्यूब नहीं चलती है तो उसके लिए यह है कि वहीं चमच कॉफी ले ले एक टेबल इस्पून उसमें कोगनट ओयल आइट करें और दो से तीन टेबल इस्पून ऐलोवेरा जेग और इसे किसी कंटेनर में डालके फ्रिज में राखतें और फिर जब अपलाई करना हो आइस के आसपास के एरियास में और अपर आइस पे दोनों पे आइलीट पे दोनों पे अपलाई करें जिसको वह नहीं चलती आइस क्यूब ठीक है अदर्वाइस यह बहतरी में स्कॉलूशन है आपकी राख सर्कल्स के लिए इसे जरूर ट्र और इसके एलावा मैं एक पूर शीज बताना चाहूं कि जिनके आँकों के बार बार चपने के आदत होती है वह यह करें कि रोगस डेली खाने के बाद एक चमच शहर खा लिया करें इसे वह बहुत परेगा और जिनकी आइस से पानी निकलता है वह कर लीजिए कि रोज जरूर के रख दें और सुबह ग्यारा बदाम में एक चमच सौफ मिला के खा ले इससे भी आखों का पानी निकलना बंद हो जाएगा तो यह बहुत चिरह मेरी है आइस से रिलेटिड जरूर ट्राइक कीजिएगा और इससे फाइदा खाएगा ओके अलाफेज टेक्यर चलाइएगा चलाइगा